वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका पूरनपुर स्टेशन से बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो भेजा है अरमान खान भाई ने। पूरनपुर स्टेशन के क्या है ताज़ा हालात वो हम आपको दिखाएंगे कि जो बिल्डिंग यहाँ पर स्टेशन की बन रही थी, नया भवन, उसकी क्या प्रोग्रेस हुई है, कहाँ तक उसका काम पहुँचा है, ढोला खुल गया है, उसको हम आपको दिखाएंगे वीडियो में आगे। और पूरनपुर के लोगों को भी, जो कि हमारे पैकेज तीन में पड़ता है, मैलानी पीलीभीत जो अमान परिवर्तन हुआ था कार्य, उसमें अब जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य है उसमें तार लगाने का काम शुरू हो गया है। तो पूरनपुर के लोगों को भी इंतज़ार है कि कब उनके स्टेशन पर ये जो तस्वीर है वो बदलेगी और यहाँ तक तार लगाते हुए केपीटीएल के लोग कब पहुँचेंगे, क्योंकि सारा बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए तैयार है। ड्रॉप आर्म्स आप देख सकते हैं लगे हुए हैं, स्टेशन का साइन बोर्ड आ गया, सारी तैयारियाँ यहाँ पूरी हो चुकी हैं, सिर्फ अब वायरिंग का काम बाकी रह गया है, जिसकी उम्मीद की जा रही है कि केपीटीएल जल्दी ही यहाँ तक तार लगाने का काम पूरा करेगी। इधर साइड में प्लेटफॉर्म नंबर एक के ठोकर लाइन एक यहाँ पर बनाई हुई है पार्किंग के लिए, जिस पर लोगों को खड़ा किया जा सकता है या कोई relief train, accident relief train जो होती है हमारी, वो यहाँ पर खड़ी की जा सकती है। सामने आप कुछ देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ओपन वैगन दिख रही होगी, कुछ खड़ी हुई हैं, कुछ किस प्रकार से, जिस पर रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का जो सामान है वो यहाँ तक आता है। कुछ ओ एच ई मास्ट आपको दिख रहे होंगे रखे हुए हैं इन पर। तो पूरनपुर स्टेशन पर क्या चल रही हैं तैयारियां रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों को लेकर के तार लगाने के लिए विशेषकर, वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सब चीज़ कंप्लीट है, लेकिन तार अभी सेहरामऊ स्टेशन पर ही लगा है। और उसके बाद जब आगे बढ़ेगा वहाँ से फिर दूधिया खुर्द होते हुए तो पता चलेगा कि कितने टाइम में पूरनपुर स्टेशन तक बिजली के तार हमारे जो हैं वो यहाँ तक पहुँचते हैं। वायरिंग का काम यहाँ पर कब पूरा किया जाता है, क्योंकि पूरनपुर इस सेक्शन पर मैलानी जंक्शन के बाद पीलीभीत तक पड़ने वाला सबसे बड़ा स्टेशन है, प्रमुख स्टेशन है, जहाँ पर गुड्स साइडिंग भी बनाई गई है। और अब चूँकि विद्युत लोको से रेलगाड़ियों का संचालन सत्रह तारीख से शुरुआत हो गई है मैलानी जंक्शन तक, तो अब पूरनपुर के लोगों को यही लग रहा है कि अब जो कार्य हमारे होंगे यहाँ पर वो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन जब पूरा हो जाएगा ट्रेन आने का, उसके बाद ही कुछ यहाँ पर हो पाएगा मसला, क्योंकि यहाँ पर अभी चूँकि इज़्ज़त नगर मंडल में सेक्शन भी इनकम्प्लीट है, जिस कारण से आगे विस्तार नहीं मिल पाया ट्रेन्स को डीजल लोको से, और चूँकि अब मैलानी जंक्शन तक विद्युत लोको आने लगा है तो अब जो आशा है वो यही है, लोगों की जो उम्मीद है कि अब जब रेल इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा हो जाएगा तो उसके बाद ही कुछ जुगाड़ हो पाएगा, क्योंकि मुख्य रूप से जो हमारे लोको पायलट्स हैं उनके रुकने का जो प्रबंध है वो यहाँ पर करना पड़ेगा, करवाना पड़ेगा, तभी जा कर के कुछ बात बनेगी। तो ये आप देख सकते हैं नई बिल्डिंग का देखिए ढोला खुल गया है। ये आपको हम दिखा रहे हैं ताज़ा तस्वीरें, लेटेस्ट अपडेट कि जो पूरनपुर स्टेशन पर नया भवन स्टेशन का बन रहा है, बिल्डिंग जो बन रही है, तो ढोला खुल गया है, स्लैब तैयार हो गया है और जो थोड़ी बहुत बल्लियाँ रह गई हैं पाड़ बल्ली की, ये जब हटा दी जाएंगी तो फिर बिल्कुल नीचे स्पेस निकल आएगी और प्लास्टर वगैरह का काम तेज़ी से शुरू होगा। आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी स्पेस यहाँ पर निकल करके आ रही है और नई यहाँ पर दीवार वगैरह उठाई जाएगी। पुराना भवन जर्जर हो गया था तो उसको तोड़ना पड़ा है। अब नई बिल्डिंग यहाँ पर जब तैयार हो जाएगी तो मुझे लगता है फिर सारी व्यवस्था उसके अंदर से ही पूरनपुर स्टेशन की मैनेज होगी, उसका प्रबंध किया जाएगा यहाँ पर। तो पूरनपुर स्टेशन के ताज़ा हाल आप देख सकते हैं कि भवन का ढोला खुल गया है यहाँ पर और स्थानीय लोग आकर यहाँ अक्सर बैठ जाते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि स्ट्रक्चर जो है अब तैयार हो गया है। तो ये एक अच्छी खबर है कि कम से कम अब ढोला खुल गया है और अब इसकी फिनिशिंग का जो काम है यहाँ पर बाकी का बाउंड्री वगैरह जो बनेगी, इसकी वॉल्स उठाई जाएंगी, तो वो सारे कार्य अब तेज़ी के साथ शुरू होंगे, जिससे कि फिर ये एक शेप में जो इसका भवन है आने लगेगा, नज़र आने लगेगा। नई बिल्डिंग जो है स्टेशन की काफ़ी बड़ी बिल्डिंग बनाई जा रही है, काफ़ी स्पेस है, आप देख सकते हैं कितना बड़ा स्लैब यहाँ पर डाला गया था। और इसके ठीक बगल में फिर यहीं से बाहर निकलने का और अंदर आने का जो हमारी एंट्रेंस है रास्ता, ये तैयार हो जाएगा। तो ये प्लेटफॉर्म नंबर एक से एक झलक, एक व्यू हम आपको दिखा रहे हैं। अभी स्थानीय लोग रोज़ उम्मीद से आते थे, लेकिन अब चूँकि इलेक्ट्रिक ट्रेन चलने लगी मैलानी तक, तो अब रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों का आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। दिसंबर तक आप मान के चलिए, और मुझे लगता है कुछ अगर व्यवस्था बन पाएगी तो शायद अगले साल तक विस्तार हो पाए ट्रेन्स का, जैसा मुझे लग रहा है, क्योंकि अभी ट्रैक्शन सब स्टेशन का जो काम चल रहा है पूरनपुर में टीएसएस का, उसमें भी समय लगेगा। तो ये थी एक छोटी सी अपडेट, एक झलक पूरनपुर से।